जी हाँ प्यारे साथियों, सबसे और बेहतरीन नायाब तरीका यही है जो आपको अंग्रेजी सिखा सकता है। प्यारे साथियों, हर रोज़ आप एक short english story का translate देखा करें, हिंदी translate देखा करें। आज मैं आपको बहुत ही लाजवाब स्टोरी की translate देने जा रहा हूँ। प्यारे साथियों, हु बेल द कैट, इसका मतलब होता है कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधे, ऐसा होता है इसका मतलब हु बेल द कैट, ठीक है ना। अब क्या होता है प्यारे साथियों, a rat and its big family were living in a baker's shop. देखिए क्या होता है, एक रेट यानी एक चूहा, एंड इट्स बिग फैमिली और उसकी बड़ी जो, उसका बड़ा जो परिवार है, वर लिविंग या रह रहा था, इन ए बेकर्स यानी कि एक बेकर की, बेकर शॉप यानी बेकर की दुकान में रहता था, जहाँ पर क्या होता है, केक्स होते हैं, चॉकलेट्स होती है और क्रीम की लगभग चीज़ें होती है, ठीक है ना। अब क्या होता है, they, they scraped the, the buns and cakes in the bakery. अब वो क्या कर देता है, जो उसके सामान था, केक था और जो बंस यानी पाव रोटी वगैरह वो चीज़ें थी, है ना, बेकरी में, उन चीज़ों को क्या कर देता, वो कूड़े देता था या फिर बिखेरने का काम कर देते थे। तो कौन, वो चूहा और चूहे की बिग जो फैमिली थी वो ऐसा काम कर देते थे। The baker, the baker try his best to put an end to the nuisance of the rats. अब क्या होता है, द बेकर, उस बेकर ने बहुत कोशिश कर ली, अपना सब कुछ ही मतलब उसने भरपूर कोशिश कर ली, बेस्ट दे दिया, है ना। एंड उनका मतलब उसकी जो पर बाधा थी, न्यूसेंस यानी क्या होता है, बाधा, उस बाधा को समाप्त करने की पूरी कोशिश कर दी। जो चूहों की उसके सामने बाधा आ रही थी उस बाधा को पूरा करने की उसने पूरी कोशिश कर दी। न्यूसेंस यानी क्या होती है, बाधा, क्या होती है, बाधा होती है, परेशानी। But all were in vain, लेकिन सब कुछ क्या था, व्यर्थ था प्यारे साथियों, सब कुछ बेकार चलाएगा। एट लास्ट, एट लास्ट यानी अंत में, ही brought their real enemy the cat to solve the problem. अब क्या होता है, एट लास्ट आखिरकार, ही ब्रोट यानी उस, वो लेकर आया कौन, जो बेकर था, जो दुकानदार का मालिक था, दुकान का दुकानदार था, वो लेकर आया देयर रियल एनिमी मतलब चूहों की क्या जो वास्तविक शत्रु होती है, the cat to solve the problem, है ना, मतलब बिल्ली इस समस्या का समाधान करेगी, वो बिल्ली को लेकर आया। अब क्या होता है मेरे साथियों, the, the very next day, है ना, अब बस अगले ही दिन की बात है, अगले ही दिन है, the cat got some tiny rats for breakfast. अब क्या हुआ, द के, द कैट गॉट, उसने प्राप्त कर लिया सम टाइनी, छोटे छोटे जो चूहे थे उनको ब्रेकफास्ट के रूप में उसने नाश्ता बना लिया। द रेट फैमिली, जो चूहे की फैमिली गोट वरीड यानी चिंता में पड़ गई about the loss of the dear ones, मतलब अपने छोटे छोटे मित्रों को वो खोकर क्या हो गई, चिंता में पड़ गई। जो उसके परिवार के छोटे छोटे बच्चे जा रहे थे कि वो, वो जो कैट थी वो उसको ब्रेकफास्ट बना लिया था, खा रही थी, ठीक है। The Arranged they arranged a meeting soon मतलब उन्होंने एक मीटिंग बुलाई, बहुत ही जल्दी एक मीटिंग बुलाई। They looked for an idea to escape from the cat अब क्या होता है प्यारे साथियों? मतलब उन्होंने उन्होंने लुक्ड फॉर एन आइडिया मतलब एक प्लान सोचने का, उसने उसने एक प्लान बनाने के लिए वो वहाँ पर इकट्ठे हुए टू एस्केप यानी बच निकलने, उस किससे बच निकलने? फ्रॉम द कैट मतलब बिल्ली से बच निकलने उन्होंने एक प्लान सोचने की कोशिश की। इन दी एंड अंत में द डिसाइड उसने निश्चय किया टू बेल द कैट मतलब बिल्ली के गले में क्या बाँध देंगे? हम घंटे बाँध देंगे और जैसे वो आएगी अपन को अपन को पता चल जाएगा, है ना? Then one of the elder rats asked them तभी उनमें से सबसे बड़ा जो चूहा था उसने पूछा हु इज़ रेडी कौन तैयार है टू बेल बांधने के लिए घंटी? टू कैट यानी बिल्ली द कैट यानी बिल्ली के गले में घंटी बांधने के लिए कौन तैयार है? नो बडी सेड यस किसी ने हाँ नहीं कहा। और इंस्टेड यानी द कीप्ट क्वाइट और सभी क्या हो गए? बिल्कुल चुपचाप हो गए, है ना? मतलब यस कहने के बजाय सभी क्या हो गए? चुपचाप हो गए। तो thank you for watching this video, thank you.